हेलो एस्पिरेंट, स्वागत है आप सब लोगों का parcham Classes पे। आज की क्लास में देखिए हमें 12 से 17 दिसंबर के बीच में जितने भी इकोनॉमिक्स, बैंकिंग और फाइनेंस के करंट अफेयर आए हैं उनको डिस्कस करना है। पर आगे बढ़ने से पहले आपको एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैं दे रही हूँ। एसएससी जनरल अवेयरनेस का 2024 का बैच parcham क्लास पे आ चुका है, जिसके अंदर कंप्लीट जीए आपको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में मिलेगा, डाउनलोडेबल पीडीएफ्स मिलेंगी, लाइव प्रॉब्लम सॉल्विंग सेशंस मिलेंगे with detailed previous year question discussion and 10 mock papers. एक और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, अगर आप पायल 20 का यूज करते हो तो आपको 20% डिस्काउंट इस कोर्स पे मिल जाएगा। आपको कोड यूज करना है पायल 20 टू गेट 20% डिस्काउंट। ठीक है, अभी हम देखते हैं कौन-कौन सी न्यूज आई है। सबसे पहली न्यूज जो है वो DPIIT की मीटिंग हुई है, जो ministry of commerce and industry के अंदर एक डिपार्टमेंट आता है, department for promotion of industry and internal trade. ठीक है, इसका क्या मकसद था? 14 दिसंबर 2023 को ये मीटिंग हुई है। एक Report जारी की है इन्होंने, logistic cost in India assessment and long term framework. मकसद क्या है? देखो, भारत का जो लॉजिस्टिक का कॉस्ट है उसको रिड्यूस करना। तो इसके ऊपर एक Report आई है कि भारत का लॉजिस्टिक कॉस्ट कितना कम हुआ है पहले की तुलना में। लॉजिस्टिक कॉस्ट क्या होता है, जो बिल्कुल ही बिगिनर है उनको बता दूं, जो आपका सामान की आवाजाही होती है, यानी जो ट्रांसपोर्टेशन होता है। ट्रांसपोर्टेशन करने के बाद आप उसको वेयर हाउस में रखते हो, ठीक है, वेयर हाउस में रखने के बाद आप मार्केट तक उसको लेके जाते हो, तो ये जो खर्चा लगता है ना पैकेजिंग का, वेयर हाउसिंग का, ट्रांसपोर्टेशन का, इसको कहते हैं लॉजिस्टिक। तो हमको ये खर्चा कम से कम करना है, ये कॉस्ट कम से कम लेके आनी है, इसके लिए भारत ने कुछ टारगेट्स रखे हैं। ठीक है, तो logistic cost in India assessment and long term framework नाम की एक Report जारी की है DPIIT ने। और ये जो Report है ये प्रिपेयर किसने की है? National council of applied economic research यानी NCAER ने इस Report को जारी किया है। जारी किया है DPIIT ने, NCAER ने इसको प्रिपेयर किया है। किसके साथ मिलके? एशियन डेवलपमेंट बैंक और टास्क फोर्स मेंबर्स के साथ मिलके। बैकग्राउंड की बात करें तो 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नेशनल मास्टर प्लान लॉन्च किया था। किस चीज के लिए? PM Gati Shakti national master plan के नाम से एक मास्टर प्लान जो है वो लॉन्च किया था। इसका टारगेट क्या था? अपने लॉजिस्टिक्स को रिड्यूस करना, अपने लॉजिस्टिक के कॉस्ट को रिड्यूस करना, ठीक है, और लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स रैंकिंग के अंदर भारत की रैंकिंग को अच्छा करना। 2030 तक हमको टॉप 25 कंट्रीज में आना है, ये अपना मकसद है। ठीक है, ये जो Report है ये हम इस टारगेट को जल्दी से जल्दी अचीव कर लेंगे, इस Report ने इस तरफ, इस बात की तरफ इशारा दिया है।
अब इस Report की जरूरत क्या थी? देखो, अपने पास कोई रिलायबल डाटा नहीं था, सारे डाटास बिखरे हुए थे, तो हमको वो सारे डाटा कंपाइल करने की जरूरत थी और एक ऑफिशियल डाटा मेंटेन करने की जरूरत थी, इसलिए ये Report जो है वो तैयार की। दूसरा, ये जो डाटा ड्रिवन फ्रेमवर्क है ये हमको अपने कंपैरिजन को और क्या-क्या चीज हमको इंक्लूड करनी है, किन-किन नॉर्म से हम कंप्लायंस कर रहे हैं, किन से नहीं कर रहे, उसका एक ब्रॉड व्यू हमको दे देगा। तो एक टास्क फोर्स गठन किया था मार्च 2023 में एशियन डेवलपमेंट बैंक और नीति आयोग के साथ मिलके कि तुमको इस Report को तैयार करना है। तो NCAER का जो टास्क फोर्स है, एशियन डेवलपमेंट बैंक और नीति आयोग, इन तीनों ने मिलकर इस Report को तैयार किया, जिसके अंदर कॉस्ट एस्टिमेशन किया जाएगा ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट का, वेयर हाउसिंग का, स्टोरेज कॉस्ट का, सपोर्ट सर्विस कॉस्ट का, पैकेजिंग कॉस्ट का और इंश्योरेंस कॉस्ट का। ये सब मिलके लॉजिस्टिक का एक शब्द डिफाइन करते हैं, मतलब लॉजिस्टिक के अंदर ये सारी चीजें आती हैं। ठीक है, कोई डाटा अवेलेबल नहीं था पहले, इसलिए ये Report तैयार की। इस Report में सारे एस्टिमेट्स होंगे गुड्स एंड सर्विसेज की मूवमेंट से रिलेटेड। ये Report जो है वो आपको एक बेसलाइन दे देगी कि हमको कितना आगे इंप्रूव करना है और कितना हम इंप्रूव कर चुके हैं। ठीक है, it uses available secondary data from the supply use table. अब देखो, जो मेजॉरिटी ऑफ द डाटा है वो तो इन्होंने इकट्ठा कर लिया, लेकिन एक सेकेंडरी डाटा इन्होंने कहां से इकट्ठा किया है? जो मॉस्पी की यानी ministry of statistics and programme implementation की जो Report होती है, analysis of India's logistic cost 2019 में जो जारी हुई थी, उसके डाटा से हमने हर चीज को कंपेयर किया है। तो जब कंपेयर किया तो फाइंडिंग्स क्या मिली? 2021-22 में अपना जो लॉजिस्टिक कॉस्ट था वो 7.8% से 8.9% के बीच में था, लेकिन 2011-12 में ये कितना था? 8.7 से 9.9, मतलब हमने 2011-12 से 21-22 में इतना इंप्रूवमेंट किया है। ठीक है, 14-15 में ये क्या था और 16-17 में क्या था? 14-15 में था ये 8.3 से 9.4 और 16-17 में घट के ये यूं हो गया था 7.8 से 8.8% कॉस्ट हमारा लग रहा था जीडीपी का। ये परसेंटेज है, अगर जीडीपी 100 रुपए है तो उसका 8.3 रुपीस जो है वो लॉजिस्टिक कॉस्ट, इस तरीके से इसको कंपेयर किया गया। तो रिकमेंडेशन क्या दी? हमको हाइब्रिड अप्रोच अपनानी पड़ेगी, ठीक है, जिसके अंदर सारे trade flows, product type, industry trend, original destination pairs, इन सबको कंबाइन करना पड़ेगा। और मतलब हमको अपना जो है हाइब्रिड अप्रोच का यूज करके, मतलब सिर्फ एक तरीके से आप इस डाटा को अचीव नहीं कर सकते, आपको मल्टीपल तरीके इसमें यूज करने पड़ेंगे। ठीक है, ये पूरी न्यूज थी। अब सेकंड न्यूज क्या कहता है? ICICI प्रूडेंशियल Life Insurance और उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक, इन दोनों ने बैंकाश्योरेंस पार्टनरशिप में एक एग्रीमेंट साइन किया है। ये बैंकाश्योरेंस क्या होता है? बैंकाश्योरेंस दो शब्दों से मिलके बना है, बैंक और इंश्योरेंस। ठीक है, और इन दोनों का जब कोलैबोरेशन होता है उसको कहते हैं बैंकाश्योरेंस। क्या कहते हैं? बैंकाश्योरेंस। अब बात को समझना तुम, अब जब बैंक और कोई इंश्योरेंस कंपनी आपस में पार्टनरशिप कर लेती है कि मेरे कस्टमर्स को आप इंश्योरेंस सुविधाएं दो, जिससे मुझे क्या फायदा मिलेगा, कस्टमर का बेस बढ़ेगा, जो लोग इंश्योरेंस के लिए आए हैं उनके बैंक अकाउंट्स ओपन होंगे और जो लोग बैंक में खाता खुलवाने आए हैं उनको इंश्योरेंस की फैसिलिटी मिलेगी। तो दोनों के लिए विन विन सिचुएशन होती है बैंक इंश्योरेंस। तो अब न्यूज ये है कि ICICI Life Insurance ने उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक के साथ ये बैंक इंश्योरेंस का टारगेट यानी कि इसका जो, अ, प्रोग्राम जो है वो साइन किया है, आपस में कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ है। इस पार्टनरशिप में उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक के जो 700 से भी ज्यादा ब्रांचेस हैं अलग-अलग 26 एंड यूटी में, वहां के जितने भी कस्टमर हैं उनको ICICI Prudential life customer friendly protection की सुविधाएं मिलेंगी। लॉन्ग टर्म सेविंग्स के साथ और एफडीज के साथ आपको ये इंश्योरेंस की सुविधा भी मिलेगी। इससे इंश्योरेंस सॉल्यूशन इंक्रीज होगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास इंश्योरेंस का एक्सेस आएगा। This partnership will bridge the demand gap for insurance service. अब इससे क्या होगा, जिन लोगों को इन फैसिलिटीज के बारे में नहीं पता उनको भी पता लगेगा और डिमांड गैप को हम ब्रिज कर पाएंगे यानी उसको खत्म कर पाएंगे। इसमें क्या है, आपको दो तरीके के प्रोडक्ट मिलेंगे, एक तो ICICI Pru I protect और ICICI protect I protect return. ठीक है, एक तो आई प्रोटेक्ट स्मार्ट है, एक आई प्रोटेक्ट रिटर्न है। ये दो तरीके की प्रोडक्ट्स जो है आईसीआईसीआई वाले दे रहे हैं। <clears throat> अब प्रोटेक्ट स्मार्ट में क्या होगा, प्रोटेक्ट स्मार्ट में ये होगा स्टूडेंट्स कि जो आपकी इनकम है, क्रूशियल इनकम है, उसको रिप्लेस करके आपको पैसा दिया जा रहा है। मतलब आपकी एक इनकम की तरह, जैसे आपकी अभी इनकम हो रही है, अगर आपके घर में जो प्राइमरी ब्रेड विनर था, मतलब जो मेन कमाने वाला बंदा है, अगर उसकी डेथ हो जाती है तो उसकी जो इनकम आ रही थी, बिल्कुल उसी तरीके से आपको आईसीआईसीआई वाले इनकम प्रोवाइड कराएंगे। ठीक है, कुछ प्रीमियम्स आपको भरने पड़ेंगे, उसके बाद अगर उसकी डेथ हो जाती है तो आपको वो इनकम आईसीआईसीआई की तरफ से मिलने लगेगी। और दूसरा क्या है, एक, एक है ICI Pru I protect return. इसके अंदर क्या होगा, ये आपका गारंटेड पेंशन प्लान होता है कि जैसे आपकी मंथली पेंशन बन जाती है, जैसे पेंशन होती है ना, वृद्धा पेंशन, बुढ़ापा पेंशन या विधवा पेंशन, ऐसे ही आईसीआईसीआई वाले आपको एक पेंशन प्लान देंगे। हर महीने रिटायरमेंट के बाद आपको वो पेंशन जो है वो मिले करेगी, आईसीआईसीआई वाले वो इसको देंगे। ठीक है, अगर हम इस कंपनी की बात करें तो इसके एमडी या सीईओ है अनूप बागची, हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में और ये 2001 में स्टार्ट हुआ था। अगला न्यूज क्या है, एसबीआई ने 70 मिलियन यूरो लोन जो है वो साइन किया है जर्मनी के KFC कंपनी के साथ। किस चीज के लिए? सोलर फोटोवोल्टाइक प्रोजेक्ट के लिए। एसबीआई ने 70 मिलियन यूरो लोन का प्रोजेक्ट साइन किया है जर्मनी के KFW के साथ। जो स्टेट Bank of India है, लगभग 636 करोड़ रुपए भारत की इंडियन करेंसी में ये बनेगा। लाइन ऑफ क्रेडिट का एग्रीमेंट साइन होगा। ये लाइन ऑफ क्रेडिट का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स? मतलब एक बार में 70 मिलियन यूरो नहीं देंगे, थोड़ा थोड़ा करके एक बार 10 मिलियन यूरो दे दिया, एक बार 15 मिलियन यूरो दे दिया, इस तरीके से लाइन ऑफ क्रेडिट कहते हैं इसको। KFW डेवलपमेंट बैंक जो जर्मनी का है उसके साथ ये फोटोवोल्टाइक प्रोजेक्ट के लिए शुरू हुआ है। ये एग्रीमेंट कहाँ पे साइन हुआ है? जो गिफ्ट सिटी गुजरात के अंदर है वहां पे ये एग्रीमेंट साइन हुआ है। आईएफएससी सेंटर में, यानी इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर के अंदर, जो global, uh, Gujarat international financial tech city है, गिफ्ट सिटी है, अहमदाबाद गुजरात के अंदर एसबीआई की जो ब्रांच है वहां पे उसके साथ ये एग्रीमेंट साइन हुआ है। ठीक है, ये क्यों हुआ है, हमने ये काम क्यों किया है? क्योंकि इंडिया की कुछ कमिटमेंट्स है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज के अंदर। कॉप 28 हुआ यूएनएफ ट्रिपल सी का दुबई में नवंबर 2023 में, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। वहां पे इंडिया ने कुछ टारगेट्स बताए अपने कि हम इतना काम इतने समय में कर देंगे, ग्रीन हाउस गैस को रिडक्शन करना था। तो कॉप 28 के अंदर सबने ये कहा है, जितने भी मेंबर्स थे, कि हम डीप, रैपिड और सस्टेन्ड रिडक्शन लेके आएंगे ग्रीन हाउस गैसेस एमिशन में, ठीक है, और एक नया ट्रांजिशन दिखाएंगे। इंडिया का क्या कमिटमेंट है? इंडिया ने 2021 में जब कॉप 26 हुआ था वहां पे ये कहा था कि हम 500 गीगावाट एनर्जी नॉन फॉसिल एनर्जी से निकालेंगे बाय 2030, ठीक है, और 1 बिलियन टन एमिशन को रिड्यूस कर देंगे 2030 तक। और साथ में ये कहा था ग्रीन हाउस गैस एमिशन का जो इंटेंसिटी है वो रिड्यूस कर देंगे 45% से, और 2070 तक हम नेट जीरो एमिशन वाले देश बन जाएंगे। तो उनको अचीव करने के लिए भारत को नॉन फॉसिल एनर्जी जनरेट करनी पड़ेगी, जिसके लिए ये एग्रीमेंट हमने साइन किया है कि सौर ऊर्जा से फोटोवोल्टाइक प्रोजेक्ट्स लगेंगे। एसबीआई के चेयरपर्सन है दिनेश कुमार खारा, हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में, और 1955 में इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ। KFW डेवलपमेंट बैंक के सीईओ हैं स्टीफन विंटेल्स, हेडक्वार्टर है फ्रैंकफर्ट जर्मनी में, और 1948 में इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? RBI authorized Bandhan Bank to disburse pensions to railway employees. अब देखो, बंधन बैंक लिमिटेड ने ये अथॉरिटी ले ली आरबीआई से कि वो जितने भी रेलवे के एम्प्लॉयज हैं उनको इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से पेंशन्स दे सकेगा, जिसको कह रहे हैं EPPO, यानी इलेक्ट्रॉनिक पेंशन पेमेंट ऑर्डर। ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के बिहाफ पे बंधन बैंक को ये पावर मिली है। Authorisation ministry of finance, ministry of railway और आरबीआई, इन तीनों के द्वारा ली गई है। ठीक है, bank will be able to provide pension service to around 50,000 retiree. जो 50,000 रिटायरी हैं रेलवे एम्प्लॉय में, यानी रेलवे सेक्शन में, उनको पेंशन सर्विसेज बंधन बैंक देगा। ठीक है, 17 जोनल ऑफिसेज और 8 प्रोडक्शन यूनिट्स के जितने भी 50,000 रिटायरी हैं उनको पेंशन मिलेगी। बंधन बैंक लिमिटेड की बात करें तो एमडी और सीईओ है चंद्रशेखर घोष, हेडक्वार्टर है कोलकाता वेस्ट बंगाल में। 2015 में ये इस्टेब्लिश हुआ और टैगलाइन है इसकी आपका भला सबकी भलाई। ठीक है, अगली न्यूज क्या है? एशियन डेवलपमेंट बैंक ने इंडिया की ग्रोथ को फोरकास्ट किया है फाइनेंशियल ईयर 2024 के लिए 6.7%। पहले इन्होंने कहा था ये 6.3% रहेगा, लेकिन अभी इसको बढ़ा के 6.7% कर दिया है। दिसंबर 13 2023 में एशियन डेवलपमेंट बैंक ने एक आउटलुक जारी किया है जिसमें इंडिया की फोरकास्टिंग की है ग्रोथ की, जो पहले सितंबर 2023 में 6.3% की थी उसको बढ़ा के 6.7% कर दिया। इसकी वजह यह है कि इंडिया का जीडीपी एक्सपेक्टेशन से ज्यादा बढ़ रहा है। ठीक है, इस वजह से। अब इंडिया का इन्फ्लेशन इन्होंने बिल्कुल अनचेंज्ड बताया है, पहले भी 5.5% बताया था, अभी भी 5.5% बताया है। पूरे एशिया की बात करें तो एशियन डेवलपमेंट बैंक ने ये कहा है कि 2023 में जो ग्रोथ फोरकास्ट है वो 4.9% था, ठीक है, जो 4.7 की जो एक्सपेक्टेशन हमने की थी उससे ज्यादा रहा। 2024 में ये 4.8% ही रिटेन्ड रहेगा, मतलब बहुत ज्यादा नहीं बढ़ेगा। उसकी वजह क्या है कि कुछ देश तो अच्छा ग्रो कर रहे हैं लाइक इंडिया, चाइना, लेकिन जो साउथ एशिया नेशन है जैसे मलेशिया, थाईलैंड, वियतनाम, उनका ग्रोथ 4.6 से घट के 4.3 हो गया। तो हम जो ओवरऑल निकालेंगे तो ये लगभग मेंटेन रहेगा 4.8% पे। ठीक है, तो ये सारी न्यूज थी एशियन डेवलपमेंट बैंक के बारे में। इसके प्रेसिडेंट है मसात्सुकु असाकावा, हेडक्वार्टर है मनीला फिलीपींस में। 1966 में इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ और इसमें 68 मेंबर्स हैं। अगली न्यूज क्या है? आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने और मास्टर कार्ड ने मिलके फर्स्ट स्वाइप क्रेडिट कार्ड जारी किया है। ठीक है, ये जो कार्ड है फर्स्ट स्वाइप क्रेडिट कार्ड, ये स्पेशली जनरेशन जेड के लिए है। ये जनरेशन जेड आज की यूथ है। ठीक है, the card powered by Mastercard aims to provide various lifestyle requirement of the youth. Youth की बहुत सारी लाइफस्टाइल को मेंटेन करेगा, उसकी जरूरतों को पूरा करेगा, अफोर्डेबिलिटी, कन्वीनियंस, इन सब का ध्यान इस कार्ड ने रखा है।
एक तो इसमें आपको कोई इंटरेस्ट चार्ज नहीं देने, क्रेडिट कार्ड पे जैसे आपको इंटरेस्ट देना पड़ता है, यहाँ कोई इंटरेस्ट आपको नहीं देना। ईएमआई रीपेमेंट के ऑप्शंस फ्लेक्सिबल है, ठीक है। रेफरल प्रोग्राम है, मतलब it provides benefit laden referral program which means card holder. इसमें क्या होगा, जैसे आपने क्रेडिट कार्ड से कुछ पेमेंट किया, पेमेंट करने के बाद आपको जो रेफरल कोड मिलेगा, आप वो अपने दोस्त को, अपने किसी फ्रेंड को अगर रेफर कर रहे हो और आपके उस कोड से आपके फ्रेंड ने भी अगर उस कार्ड को यूज किया तो आपको उसका बेनिफिट मिलेगा। कुछ वाउचर्स, कुछ एनुअल फी के अंदर रिडक्शन, कुछ बोनस रिवार्ड आपको मिलेंगे। एक्सक्लूसिव मर्चेंट पार्टनरशिप, ये भी फैसिलिटी मिलेगी, मतलब कि अलग-अलग आपकी लाइफस्टाइल के प्रोडक्ट्स को देखते हुए मर्चेंट के साथ पार्टनरशिप की है इस कार्ड ने, ठीक है। रिलेटेड इंफॉर्मेशन और बात करते हैं। आईडीएफसी ही वो पहला बैंक था जिसने first Millennia credit card launch किया था, ठीक है। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, मतलब कस्टमर को ज्यादा कन्वीनियंट और सिंपली ट्रांजेक्शन्स करना है। तो ये सब आईडीएफसी के बारे में था। इसने डिजिटल रुपे क्रेडिट कार्ड भी जारी किया है। अब यूपीआई के माध्यम से आप क्रेडिट कार्ड की, रुपे क्रेडिट कार्ड की यूपीआई के माध्यम से भी पेमेंट कर सकते हो। बेनिफिट्स क्या होंगे इसमें, वार्षिक आपको फीस केवल एक सौ निन्यानवे रुपए देनी है। हंड्रेड परसेंट कैशबैक आपको मिलेगा दो सौ रुपए तक की पेमेंट में पहली चार यूपीआई ट्रांजैक्शन में। Fifteen days from the credit and जब, जब आपका कार्ड इशू हुआ है उसके पंद्रह दिन के अंदर अंदर अगर आप दो सौ रुपए तक की चार पहली ट्रांजैक्शंस करते हो तो वो हंड्रेड परसेंट आपको कैशबैक मिलेगा। वो दो सौ दो सौ करके रुपए आपके वापस आ जाएंगे चार बार, ठीक है। और रिवॉर्ड पॉइंट्स बहुत देता है ये। दो हजार से ज्यादा का अगर आप, अ, शॉपिंग करते हो क्रेडिट कार्ड पे तो तीन गुना रिवॉर्ड्स मिलेंगे और दो हजार से कम का ट्रांजेक्शन करते हो तो एक गुना रिवॉर्ड आपको मिलेगा, ठीक है। भीम, फोन पे, पेटीएम, गूगल पे, मोबिक्विक और बहुत सारी ऑनलाइन यूपीआई ऐप से इसको लिंक किया गया है। आईडीएफसी बैंक के एमडी और सीईओ है वी वैद्यनाथ, हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में। दो हज़ार पंद्रह में ये इस्टेब्लिश हुआ। टैगलाइन है always you first. Master card में सीईओ है माइकल माईबैच और एस्टेब्लिश हुआ है नाइनटीन सिक्सटी सिक्स में। हेडक्वार्टर है New York, the United States of America में। अगली न्यूज क्या है, सेबी ने ब्रोकर्स को अलाउ कर दिया है to invest clients fund in overnight mutual fund scheme. जो ब्रोकर्स है उनको ये अलाउ कर दिया है कि आप क्लाइंट्स की इन्वेस्टमेंट जो overnight Mutual Fund scheme है, मतलब एक रात के लिए जो Mutual Fund scheme है, आप उसके अंदर लगा सकते हो। दिसंबर बारह दो हज़ार तेईस को सेबी ने ये अलाउंसेस ब्रोकर्स को दिया है, ठीक है। अभी वो सिर्फ रिस्क फ्री गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के अंदर इसमें निवेश करेंगे, ऐसी गवर्नमेंट सिक्योरिटी जिसमें कोई रिस्क नहीं है, जो हंड्रेड परसेंट सेफ है। बहुत ही शॉर्ट टर्म के लिए ये फंडिंग की जाती है। This follows the revision in framework for upstreaming of clients funds to clearing corporation by S B, ठीक है, and C Ms which was issued in June 2023। ये क्या कह रहा है? कह रहा है कि जो क्लाइंट का फंड है वो आप, अ, क्लियरिंग कॉर्पोरेशन के अंदर लगाएँगे और जो overnight Mutual Fund scheme है वहाँ पे ये पैसा चला जाएगा, ठीक है। Mutual fund overnight scheme minimal risk transformation client को देगा, मतलब कि रिस्क कम से कम है। ऐसी ऐसी गवर्नमेंट सिक्योरिटी में आपका पैसा लगेगा जहाँ पे 100% रिटर्न आपको मिलेगा, यानी कि कोई भी रिस्क नहीं है। सेबी को ये सब जारी करने की पावर सेबी एक्ट 1992 से मिलती है, ठीक है। कौन सा सबसेक्शन है, कौन सी, अ, रेगुलेशन है, वो आप देख सकते हैं यहाँ पे। की पॉइंट्स क्या है? Brokers and clearing members should ensure that the overnight scheme invest only in government bond. आपको ये ध्यान रखना है कि जो पैसा आएगा क्लाइंट्स का वो केवल गवर्नमेंट बॉन्ड्स में, ओवरनाइट रेपो मार्केट में, ट्राई पार्टी रेपो डीलिंग, इनके अंदर ही पैसा निवेश होना चाहिए क्योंकि ये ही 100% सेफ है। फिर उसके बाद this unit should be in demat form, मतलब डीमैटरियलाइज्ड फॉर्म में सारा काम होगा। क्लाइंट का जो पेमेंट है वो नेक्स्ट सेटलमेंट डे पे आ जाना चाहिए, पेमेंट मिल जाना चाहिए, उसको म्यूचुअल फंड मिल जाने चाहिए अगले ही दिन, ठीक है। तो बहुत फास्ट ये प्रोसेस रहने वाला है, ठीक। तो ये पूरी न्यूज थी जिसके बारे में हमने बात की। अगली न्यूज है world bank ने और world food programme ने एक पार्टनरशिप साइन किया है against backdrop of record food insecurity. दोनों मिलके world food programme और world bank दोनों मिलके food insecurity के लिए कुछ पार्टनरशिप लेके आए हैं, ठीक है। ये जो दोनों की पार्टनरशिप है वो काफी स्ट्रेंथन हुई है ताकि दुनिया से food insecurity को खत्म किया जा सके। पार्टनरशिप का काम क्या है? एक रोबस्ट फूड सिस्टम बनाना, ठीक है, और ऐसा प्लान बनाना कि फ्यूचर के जितने भी शॉक्स आने वाले हैं एनवायरनमेंट को लेके, क्लाइमेट को लेके, क्योंकि क्लाइमेट जैसे बदल रहा है उसके हिसाब से एग्रीकल्चर पे बहुत फर्क पड़ेगा, जिसके चलते फूड सिस्टम जो है वो प्रभावित होगा। तो वो प्रभावित ना हो फ्यूचर में, ऐसे प्लान दोनों मिलके बना रहे हैं। The collaboration also address the interconnected challenges of food insecurity, मतलब जैसे क्लाइमेट चेंज, फ्रेजिलिटी या पॉवर्टी, जिनके कारण जितने भी अभी चैलेंजेस आएँगे इन फ्यूचर, जैसा जनसंख्या बढ़ती हुई या एनवायरनमेंट खराब होते हुए से पता लग रहा है, उसके बारे में पहले ही तैयार करेंगे। एक प्रोटेक्शन प्रोग्राम दोनों मिलके बना रहे हैं, ठीक है। जितना भी वल्नरेबल सेक्शन है उन पे ज्यादा टारगेट किया है। अभी नेक्स्ट न्यूज है, Bank of India ने एक अकाउंट जारी किया है, Naari Shakti saving account for women. Bank of India ने एक सेविंग बैंक एक्सक्लूसिव अकाउंट जारी किया है। सबसे पहले याद रखोगे सेविंग बैंक है, अकाउंट का नेम है नारी शक्ति सेविंग अकाउंट, उन महिलाओं के लिए जिनकी उम्र 18 साल से अबव है, ठीक है, और एक इंडिपेंडेंट सोर्स ऑफ इनकम जिनके पास है।
This account offers benefits and features designed to empower women financially and promote their well-being. ये अकाउंट महिलाओं को एम्पावर करने के लिए, फाइनेंशियल एम्पावरमेंट देने के लिए और उनके वेलबींग को प्रमोट करने के लिए है। इसके फीचर्स क्या होंगे? ये बहुत सारे बेनिफिट्स देगा, ठीक है, साथ में हेल्थ इंश्योरेंस देगा महिलाओं को, वेलनेस प्रोडक्ट्स प्रोडक्ट्स देगा और प्लेटिनम एसबी अकाउंट होल्डर को कुछ कॉम्प्लीमेंट्री फैसिलिटीज भी देगा। लोकर फैसिलिटी पे कुछ डिस्काउंट मिलेगा। गोल्ड का जो लोकर हम लेते हैं बैंक में या डायमंड के लिए जो लोकर लेते हैं बैंक में, उन पे कुछ डिस्काउंट मिलेगा। Personal accident insurance cover up to one crore ये भी मिलेगा महिलाओं को, साथ में ही accidental insurance coverage. It also offers free insurance of credit card, यानी कि पांच लाख रुपए तक की लिमिट का आपको क्रेडिट कार्ड मिलेगा जहां जो पॉइंट ऑफ सेल ट्रांजैक्शंस में यूज किया जाएगा। It also provides a lower rate of interest on retail loan. Retail loan पे रेट ऑफ इंटरेस्ट काफी कम मिलेगा, ठीक है, मतलब कि बहुत कम दरों पे आपको लोन मिल जाएगा, महिलाओं को लोन मिल जाएगा। The account comes with comprehensive personal accident insurance cover of up to rupees hundred lakh, यानी एक करोड़ रुपए का जो आपको एक्सीडेंटल इंश्योरेंस मिला है वो महिलाओं की सेफ्टी और सिक्योरिटी को इम्प्रूव करेगा, ठीक है। एवरी न्यू नारी शक्ति अकाउंट, जैसे ही कोई नया नारी शक्ति अकाउंट ओपन होगा उसमें से दस रुपए बैंक वाले कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी में डालेंगे और फिर उस पैसे से जितनी भी वल्नरेबल या अंडर प्रिविलेज्ड विमेन है या गर्ल्स हैं उनकी सोशल और उनकी इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए उस पैसे को यूज किया जाएगा। All five one three two domestic branches जितनी भी हैं नारी शक्ति सेविंग अकाउंट की, वो सब ऑनलाइन तरीके से ये सारा काम जो है वो होगा। Bank of India के एमडी और सीईओ है रजनीश कर्नाटक, हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र। सात सितंबर 1906 को इसका फाउंडेशन हुआ। टैगलाइन है रिलेशनशिप बियॉन्ड बैंकिंग, ठीक है। अब आपके आपको एक और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दे रही हूं, जितने भी स्टूडेंट्स मेरे से इकोनॉमिक्स या पॉलिटी पढ़ना चाहते हैं तो आप लोग parcham क्लास पे इनरोल कर सकते हो। parcham क्लास की प्लेलिस्ट में अगर आप जाओगे तो वहां पे आपको इकोनॉमिक्स की और पॉलिटी की एक प्लेलिस्ट भी मिलेगी, जहां से आपको पता लगेगा कि मैं पढ़ाती कैसा हूँ, मेरी बातें आपको समझ आती भी है या नहीं आती है, ठीक है। तो वहां पे आप वो डेमो ले सकते हो। पूरी प्लेलिस्ट मिली हुई है, थर्टी सिक्स वीडियो इसमें है, लगभग फोर्टी वीडियो इसमें है, आप लोग देख सकते हैं। वहां से आपके बेसिक्स भी क्लियर हो जाएंगे। और जिसको बैच लेना है पर्सनलाइज्ड, parcham क्लास पे जाके आप इस बैच में एनरोल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थी आज की न्यूज़। अब आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि इंडिया के जो कॉप 26 हुआ, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 26 हुई थी, उसके टारगेट्स क्या थे, ठीक है, उसके टारगेट्स क्या थे, 2030 तक हमारे क्या टारगेट थे, 2070 तक हमारे क्या टारगेट थे। इन टारगेट्स के बारे में कमेंट सेक्शन में आप बताना। उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल सही आंसर करेंगे। Thank you so much, take care, bye bye.